Hello, good morning, good morning to all. कैसे हैं आप सभी लोग? बिल्कुल, मैं पूजा महेंद्रा आप लोग का एक बार फिर से महेंद्रा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Good morning Abhishek, Rahul Kumar ji, Nidhi Gupta, Chandan Dutta, Angad Kumar, Mamit Prasad, Alok, Rahul, सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। देखिएगा, आज है 30 अप्रैल और आज जो है इस मंथ का अंतिम दिन है। तो आइए हम सबसे पहले जान लेते हैं कि पूरे अप्रैल महीने में कौन कौन से इम्पोर्टेंट डेज रहे। ठीक है, इसके बाद हम current affairs को समझेंगे और वीडियो के अंत में आपको एक प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेगा जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना होगा। जिसका आंसर भी सही होगा उनके नाम को हम अपनी प्रेजेंटेशन में शामिल करेंगे। तो फटाफट सभी लोग जल्दी से ऐड हो जाओ हमारे साथ और हम बात करेंगे अपने current affairs की, क्योंकि current affairs का अपना एक वेटेज होता है आपके अपने एग्जाम में। तो एग्जाम क्वालिफाई करना है तो current affairs जानना तो बहुत ज़रूरी है। ठीक है, आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेज अप्रैल माह के देखेंगे। तो देखिएगा, हमने अप्रैल माह में कौन कौन से इंपॉर्टेंट डेज सेलिब्रेट किए थे। सबसे पहले 1 अप्रैल आया था जिसमें हमने उड़ीसा फाउंडेशन डे मतलब उत्कल दिवस को सेलिब्रेट किया था। आप सभी को मैंने बताया था कि 1936 में जो है वो उड़ीसा राज्य की स्थापना की गई थी। 2 अप्रैल को गुड फ्राइडे डे सेलिब्रेट किया, साथ ही साथ world autism awareness day celebrate किया। ऑटिज्म एक बीमारी होती है जो कि मानसिक बीमारी होती है जो कि हमारे नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करती है, जिसकी थीम क्या थी? Inclusion in the work place, challenges and opportunity in the post pandemic world. अच्छा, 4 अप्रैल को क्या था? तो international day of mine awareness था, जिसकी थीम थी perseverance, partnership and the progress. और हमेशा से मैंने आपको कुछ माइंस एरिया, मझगांव हो गया, मझगांव के अलावा जादूगोड़ा हो गया, कूलगढ़ी कालगाड़ी हो गया, है ना। तो ये कुछ मैंने हमेशा आपको माइंस के बारे में बताया है। अगली चीज़ देख लेते हैं, 5 अप्रैल को हमने नेशनल मैरीटाइम डे सेलिब्रेट किया था, जिसकी थीम थी sustainable shipping beyond the COVID-19। And 5 अप्रैल को ही international day of conscience celebrate किया गया था। 2022 से इसको हम 20 से सेलिब्रेट कर रहे हैं। ये हमारा सेकेंड एडिशन लॉन्च किया गया था। अगली बात कर लेते हैं 7 अप्रैल की वर्ल्ड हेल्थ डे सेलिब्रेट किया था। आप सभी जानते हैं 7 अप्रैल को 1948 में WHO की स्थापना हुई थी, इसलिए हम वर्ल्ड हेल्थ डे सेलिब्रेट करते हैं, जिसकी थीम क्या रही थी? Building a fairer and healthier world. ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या था या फिर अगला हमारा डे इंपॉर्टेंट डे कौन सा था? तो देखिएगा 10 अप्रैल। 10 अप्रैल को आपने वर्ल्ड होम्योपैथी डे सेलिब्रेट किया था, जिसकी थीम थी homeopathy road map for the integrated medicine. 11 अप्रैल को national safe motherhood day celebrate किया था। ये दिन 2003 से सेलिब्रेट किया जा रहा है कस्तूरबा गांधी की याद में, जिसकी थीम थी keep mothers and the newborn safe from the corona virus. अच्छा, जो कोरोना वायरस है बेसिकली एक RNA virus है, इस बात को भी याद रखेंगे। ये क्या है? एक RNA virus है हमारा कोरोना वायरस। ठीक है, RNA का मतलब होता है बिल्कुल बिल्कुल 1948 राहुल कुमार जी, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, RNA का क्या मतलब होता है? तो राइबो न्यूक्लिक एसिड जो है, यूरेनियम, बिल्कुल राहुल कुमार जी, जादूगोड़ा, यूरेनियम, वेरी गुड। ठीक है, चलो अगली बात कर लेते हैं हम यहाँ पे 12 अप्रैल को international day of human space flight celebrate किया गया था। यूरी गैगरिन जो है वो स्पेस में गए थे। और आपको पता है कि जो रशिया है, रशिया ने कहा है कि 2025 तक वो अपना स्पेस स्टेशन बना लेगा। ठीक है, इस बात को भी याद रखना है। अच्छा, आप लोगों ने कहा था कि कल की PDF गलत अपलोड हो गई थी तो उसको करेक्ट करवा दिया है, आप देख सकते हैं। ठीक है, 13 अप्रैल को आपने international day of street children observe किया था। साथ ही साथ 13 अप्रैल को 1999 में क्या हुआ था, 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, उसकी याद भी सेलिब्रेट की जाती है। अगला है 14 अप्रैल को बाबा साहब अम्बेडकर जयंती मतलब भीम जयंती सेलिब्रेट की गई। साथ ही साथ वर्ल्ड चगास डे भी सेलिब्रेट किया गया, वर्ल्ड चगास डिसीज डे। 15 अप्रैल को वर्ल्ड आर्ट डे सेलिब्रेट होता है, बिल्कुल। अगला है हमारा 16 अप्रैल को इंडियन रेलवे डे सेलिब्रेट किया, साथ ही साथ वर्ल्ड वॉइस डे सेलिब्रेट किया, जिसकी थीम क्या थी, one world and many voices. 17 April को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे सेलिब्रेट किया और हीमोफीलिया मैं बता चुकी हूँ कि एक जेनेटिक बीमारी होती है जिससे ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होती। Adapting to the change, sustaining care in the new world. 18 April को वर्ल्ड हेरिटेज डे सेलिब्रेट किया, जिसकी थीम थी complex past in the diverse future. हमारे भारत में 38 जो है वो हेरिटेज साइट है। 19 अप्रैल को वर्ल्ड लीवर डे सेलिब्रेट किया गया था। लीवर जो है वो सेकेंड नंबर का हमारे बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन है। इस लीवर में बाइल जूस का फॉर्मेशन भी होता है और लीवर को मानव शरीर की लेबोरेटरी या प्रयोगशाला भी कहते हैं। अगला 21 April national civil services day celebrate किया था, साथ ही साथ world creativity and innovation day भी सेलिब्रेट किया गया। 22 अप्रैल, अप्रैल महीने का सबसे इंपॉर्टेंट डे, 22 अप्रैल को अर्थ डे सेलिब्रेट करते हैं और जिसकी थीम थी रीस्टोर our अर्थ। 23 अप्रैल को वर्ल्ड बुक डे सेलिब्रेट किया। 24 अप्रैल को नेशनल पंचायती राज डे सेलिब्रेट किया। 73 नंबर का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से पंचायती व्यवस्था जोड़ी गई। बलवंत राय मेहता समिति और अशोक मेहता का समिति का संबंध पंचायत से है। पहली पंचायत राजस्थान के नागौर में बनी थी और ई पंचायत का अवार्ड जो है वो उत्तर प्रदेश को दिया गया है। सबसे ज़्यादा जो मेडल है 17 मेडल वो आंध्र प्रदेश को मिले हैं। अच्छा, 25 अप्रैल को क्या हुआ था, वर्ल्ड मलेरिया डे सेलिब्रेट करते हैं, जिसकी थीम थी reaching the zero malaria target और ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन के बारे में भी मैंने आपको यहाँ पर डिस्कस किया था। 26 अप्रैल को world intellectual property day celebrate किया था। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में भारत की थीम रैंक क्या थी, 40 थी। इसकी थीम है IP and SME taking your ideas to market. 28 April को world day for the safety and health at work आपने सेलिब्रेट किया, जिसकी थीम थी anticipate, prepare and the response to the crisis, invest now in the resilient occupational safety and the health system. और अंत में आता है 29 अप्रैल इंटरनेशनल डांस डे।
Purpose of dance इसकी थीम थी। तो ये अप्रैल महीने के सारे इंपॉर्टेंट डेज थे। अब अप्रैल महीने में कितनी सारी घटनाएं हो गई, कितने सारे न्यू अपॉइंटमेंट्स हो गए, कितने सारे लोगों की डेथ हो गई, नई बुक पब्लिश हो गई, डिफेंस एक्सरसाइज हो गई, है ना। तो ये जो पूरा समरी है, ये पूरा जो अप्रैल महीने का समरी है, तो बहुत जल्दी मैं लेकर आ रही हूँ पूरे अप्रैल महीने का समरी, जिससे आपका एक ही वीडियो में आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस को कवर किया जा सके। तो एग्जाम के समय में जब अगर आपको बोला जाए कि एक वीडियो देख लो, अप्रैल महीने का current affairs तैयार हो जाएगा, तो बिल्कुल ऐसी समरी अप्रैल महीने का निचोड़ मैं लेकर आ रही हूँ, ठीक है। आपको मैं डेट बता दूंगी, टाइम बता दूंगी, तो आप वहां पर जुड़ जाइएगा। ओके, तो जल्दी से फटाफट जो नया आया है हमारे चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन भी मिल सके, ठीक है। चलिएगा, कल का क्वेश्चन देखेंगे। Which among the following nation has decided to join the net zero producer forum on the climate change. निम्नलिखित में से किस राष्ट्र ने जलवायु परिवर्तन पर नेट जीरो प्रोड्यूसर फोरम में शामिल होने का निर्णय लिया है? ओमान, बहरीन, जॉर्डन या सऊदी अरेबिया। ये कल का प्रैक्टिस क्वेश्चन था और जिसका सही आंसर था सऊदी अरेबिया, मतलब ऑप्शन नंबर डी। अब उन लोगों के नाम देख लेते हैं जिन लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, तो देखते हैं। सबसे पहले मनप्रीत कौर, बिल्कुल सही है, सऊदी अरेबिया। आरोही साहब बिल्कुल सऊदी अरेबिया के साथ यूनाइटेड स्टेट, कनाडा, नॉर्वे और कतर है, जिन्होंने net zero producer forum for the oil and natural gas producers join किया है। ये पेरिस एग्रीमेंट के अंतर्गत काम करता है। पेरिस एग्रीमेंट क्लाइमेट चेंज पे वर्क करता है। मनीष जी, खुशबू गुप्ता, खूबसूरत चौहान, इसके अलावा पारीलाल मुर्मुर, पलक, मीनाक्षी, बिल्कुल सऊदी अरेबिया की कैपिटल रियाद है और करेंसी रियाल है। बिट्टू कुमार, पूजा, सिमी बोहरा, रितु, मनकीरत कौर, प्रज्ञा सक्सेना, आयशा राउत, कृतिका, मनदीप मंडल, बिल्कुल सऊदी अरेबिया वर्ल्ड का बिगेस्ट क्रूड ऑयल एक्सपोर्टर है, कच्चे माल का निर्यात करता है,
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
ठीक है। बिल्कुल जिन लोगों के नाम छूट गए हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग ने भी दिया होगा आंसर, मैं ये नहीं कह रही हूँ। अब आज देखिए इतने सारे नाम हमने शामिल किए, थोड़े बहुत नाम छूट जाते हैं तो नेक्स्ट टाइम मैं उनको भी शामिल कर लूँगी, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, किसी से मेरा कोई बैर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। आइए हम बात करते हैं MCQ के साथ। तो मैंने आज MCQ ज़्यादा लिए हैं क्योंकि MCQ पढ़ने से ही आपका सिलेक्शन निश्चित होगा। नंबर ऑफ जितने ज़्यादा नंबर ऑफ MCQ solve करेंगे आप, जितनी बार रिवीजन करेंगे उतना आसानी से आपको याद होगा, क्योंकि इतने सारे नए नए नाम होते हैं कि हमको आसानी से याद नहीं होते, तो रिवीजन बहुत ज़रूरी होता है। रिवीजन बहुत ज़रूरी होता है। आप लोग भी जब एग्ज़ाम तैयारी करते थे 9th class में, 10th class में, हम एग्ज़ाम देने जाते थे तो घर वाले बोलते थे एक बार रिवाइज़ कर लो, तो रिवीजन आप लोग फॉर्मूले की लिस्ट बना लेते थे कि हाँ ये रिवीजन करना है, तो रिवीजन बहुत ज़रूरी होता है। तो आइए हम बात करेंगे यहाँ पर हमारे MCQ के साथ। तैयार हो गए सब? बिल्कुल सभी लोग तैयार हो गए।
चलो खुशी कुमार जी, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए सर ने सेंड किए, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका PDF download हो जाएगा। ठीक है, तो फटाफट एक बार लिंक को शेयर कर दो और चैनल को लाइक कर दो। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न देखेंगे। What is the rank of India in the Chandler Good Government Index 2021? Chandler Good Governance Index 2021 में भारत की रैंकिंग क्या है? 36, 51, 49 या 60? चलो आंसर दे दो, फटाफट आंसर करेंगे, जल्दी आंसर करेंगे जिससे पूरे क्वेश्चंस को कवर किया जा सके। तो देखिएगा जो लास्ट नंबर आया है, लास्ट नंबर आया है वो वेनेजुएला का आया है। लास्ट नंबर किसका आया है इस रैंकिंग में? वेनेजुएला का आया है। और वेनेजुएला जो है उसमें आपको मिलेगा दुनिया का सबसे बड़ा फॉल जिसको हम एंजल फॉल कहते हैं। तो एंजल फॉल भी कहाँ है? कैरो नदी पर वेनेजुएला में है। और चैंडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स में लास्ट नंबर पे कौन है? वेनेजुएला है। भारत की रैंकिंग देखें तो बिल्कुल आंसर आ चुका है। Rinki, Hitesh, Pragya, Nidhi, very good, 49। Bharat की रैंकिंग कितनी है? 49 नंबर की है। ये जो चैंडलर गवर्नमेंट इंडेक्स है ये सिंगापुर बेस्ड कंपनी के द्वारा लॉन्च किया जाता है। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं DRDO। DRDO recently conducted successfully Maidan test firing of the fifth generation Python 5 missile, the state of the art missile in which type of missile? तो DRDO Defence Research and Development Organisation के द्वारा हाल ही में पाइथन 5 मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया। अब ये जो पाइथन मिसाइल है बेसिकली कैसी मिसाइल है? Air to air, surface to air, air to surface या सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। बिल्कुल रश्मि जी, फिनलैंड ने टॉप किया था, वेनेजुएला लास्ट नंबर पे आया था। मनदीप मंडल कह रहे हैं ये एयर टू एयर मिसाइल है। बिल्कुल आनंद, मनमीत, बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। जो पाइथन नंबर 5 है ये air to air missile है। इसको तेजस की सहायता से इसको क्या है आपने टेस्टिंग किया है। ठीक है, तो DRDO conducted Maidan trial of the Python 5 air to air missile using LCA Tejas. तो तेजस की द्वारा इस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया। कहाँ पर किया गया? तो गोवा में किया गया। ठीक है, कहाँ पर परीक्षण किया गया? तो गोवा में इसका परीक्षण किया गया। अच्छा, ये जो Python 5 air to air missile है has been manufactured by the Rafael advance defence system of Israel. किसके द्वारा डेवलप किया गया था ये? किसकी टेक्नोलॉजी ली है? Rafael advance defence system of Israel की सहायता से इसको डेवलप किया गया है। ठीक है, और एक गाइडेड मिसाइल है। ये कैसी है? गाइडेड मिसाइल है। गोवा में इसको टेस्ट किया गया है। गोवा की कैपिटल पंजिम है और गोवा जो है वो मनोहर पारिकर यहाँ पे मुख्यमंत्री रह चुके हैं जिनका निधन हो गया, और अभी वर्तमान में प्रमोद सावंत जो है यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं। साथ ही साथ आपको पता है गोवा के नए गवर्नर अपॉइंट हुए हैं सुनील अरोड़ा, जो कि हमारे इलेक्शन कमीशन भी थे। तो सुनील अरोड़ा जो है वो गोवा के नए गवर्नर के पद पर उन्होंने अपॉइंटमेंट लिया है। गवर्नर को अपॉइंट करने का काम भारत के राष्ट्रपति का होता है, ठीक है। गवर्नर का जो प्रोविज़न है कि राज्य में गवर्नर होना चाहिए, ये बात हमने कनाडा से ली है, ठीक है। क्योंकि आपको पता है जब हम अपना संविधान बना रहे थे, जब अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे, तो अलग अलग 60 देशों के कॉन्स्टिट्यूशन को हमने स्टडी किया और जहाँ से जो भी बातें अच्छी लगी उनको अपने संविधान में हमने शामिल कर लिया है। आइए हम बात कर लेते हैं DRDO के बारे में। Defence Research and the Development Organisation, Department of Defence Research and the Department of Ministry of Defence of the Government of India के अंतर्गत ये काम करती है। इसका हेड ऑफिस कहाँ पर मिलेगा आपको? दिल्ली में मिलेगा। अच्छा, इसकी स्थापना 1958 में की गई थी। इसकी सब्सिडरीज क्या है? तो गैस टर्बाइन रिसर्च इसकी सब्सिडरी है। इसने अवतार, DRDO लक्ष्य और DRDO Nishant जैसे एयरक्राफ्ट डिज़ाइन किए हैं और जी के अपने जो सतीश रेड्डी हैं वो DRDO के अभी हेड हैं। नेक्स्ट देखते हैं, who has been appointed as the new managing director and the CEO of National Commodity and the Directive Exchange Limited NCDEX। तो NCDEX के नए मैनेजिंग डायरेक्टर या CEO के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? चलो ये अपन ने देखा था, बिल्कुल जी सतीश रेड्डी, राहुल कुमार जी, 1958 दिल्ली, वेरी गुड। चलो इस प्रश्न का आंसर करेंगे। ये अपन लोगों ने कल के current affairs में इसको डिस्कस किया था। National Commodity and the Service Directive Exchange Limited, इसको कंट्रोल कौन करता है? सेबी। तो सेबी के द्वारा जो है वो किसे अपॉइंट किया गया है? तो बिल्कुल आंसर आ चुका है रश्मि का, ऑप्शन ए विकास, प्रज्ञा सक्सेना, संजीत, बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए अरुण रास्ते। तो अरुण रास्ते को नया National Commodity and Directive Exchange Limited का नया MD और CEO appoint किया गया है। आइए हम बात कर लेते हैं सेबी के बारे में, Security and Exchange Board of the India, ठीक है। ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत काम करती है। इसकी स्थापना 12 अप्रैल को हुई थी, 12 अप्रैल को 1988 में इसकी स्थापना की गई थी, लेकिन इसको कोई राइट्स नहीं थे। फिर हमने बाद में क्या किया, एक एक्ट पास किया जिसको हम सेबी एक्ट कहते हैं। सेबी एक्ट आया 1992 में और 1992 के बाद सेबी को जो है हमने एक स्टैचुरी बॉडी, एक संवैधानिक निकाय, एक वैधानिक निकाय बना दिया, एक स्टैचुरी बॉडी बना दी, एक स्टैचुरी बॉडी बना दी सेबी को। कब बना दी? 30 जनवरी 1992 को बना दी। तो ओवरऑल इसकी स्थापना देखें तो 12 अप्रैल 1992 को सेबी एक्ट 1992 से हुई थी। ये शेयर मार्केट को या सिक्योरिटी मार्केट को कंट्रोल करती है। इसका हेड ऑफिस मुंबई में है और इसकी एजेंसी इसके जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं या चेयरपर्सन है वो कौन है? अजय त्यागी हैं, अजय त्यागी। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
Which country has launches a robot prototype named as the NEO 01 to clear space debris? अच्छा देखिएगा, जैसे कि कोई सैटेलाइट हमने स्पेस में लॉन्च किया, चाहे वो कम्युनिकेशन सैटेलाइट हो या फिर फोटो सेंसिंग सैटेलाइट हो, कोई भी सैटेलाइट हो, जब हम लॉन्च करते हैं तो उन सैटेलाइट की एक ड्यूरेशन होती है कि 10 साल काम करेंगे, 5 साल काम करेंगे, 15 साल काम करेंगे, और उसके बाद जब वो काम करना बंद कर देते हैं तो हम वापस थोड़ी ना लेके आते हैं, वो तो स्पेस में है। तो स्पेस का वो क्या होता है, कचरा हो जाते हैं, स्पेस का वो मलबा हो जाते हैं। अब इस स्पेस के मलबे को हमें साफ़ करना ज़रूरी है। क्यों है साफ़ करना ज़रूरी? क्योंकि जो हमारे काम के सैटेलाइट हमने लॉन्च किए, कल को ये कचरा जो है वो हमारे काम के वाले सैटेलाइट से टकरा ना जाए, इसलिए हम अंतरिक्ष के सब कचरे को साफ़ करना चाहते हैं। तो इसके उद्देश्य से अलग अलग मिशन लॉन्च करते रहते हैं हम। तो हाल ही में किस कंट्री ने नियो 01 अपना रोबोट प्रोटोटाइप लॉन्च किया है जिसके जरिए स्पेस मलबे को साफ करने का काम किया जाएगा? रशिया, चाइना, यूनाइटेड स्टेट या फिर इजराइल। रश्मि जी कह रही हैं चाइना पे क्लिक कर दो। विकास जी कह रहे हैं option number C United State. Manmeet कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी। बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पे चाइना। चाइना सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B China. देखते हैं, China launches robot prototype Neo 01 to clear space debris. ठीक है, हाल ही में चाइनीज़ गवर्नमेंट के द्वारा इस रोबोट प्रोटोटाइप को लॉन्च किया गया है। ये 30 kg का, 30 kg का रोबोट प्रोटोटाइप है, जिसका उद्देश्य क्या है बेसिकली? इसका उद्देश्य है जो अंतरिक्ष में मलबा है उसको साफ करना, साथ ही साथ हमारे जो स्पेस है, स्पेस में नए नए एस्टेरॉयड की डिस्कवरी करना, नए नए एस्टेरॉयड को खोजना भी हमारा इस नियो 01 का उद्देश्य है। ठीक है, तो आपको इसको याद रखना है, किसने लॉन्च किया है इसको, चाइना ने लॉन्च किया है। अगला है Manoj Das, who has passed away recently, was the renowned author of English and blank. Manoj Das जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वो किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक थे? अंग्रेजी और उड़िया, बंगाली, हिंदी या फिर मराठी। एक बार लिंक को शेयर भी कर देंगे और पीडीएफ के लिए कोई परेशान नहीं होगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से पीडीएफ आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। वीडियो को अंत तक देखिएगा, अंत में एक प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेगा जिसका आंसर कमेंट सेक्शन में देना पड़ेगा। ठीक है, तो बिल्कुल सही आंसर आ चुका है। मनोज दास जो हैं वो उड़िया और आपके इंग्लिश भाषा के लेखक हैं। बिल्कुल सही आंसर है option number A. Very good Jyoti, Pragya, Deepali, very good very good, option number A correct है। नेक्स्ट है, what is the name given by the Chinese space agency to its first Mars rover launches in the Taiwan one mission. तो तियाबान वन मिशन में लॉन्च किए जाने वाले मार्स रोवर का नाम बताना है, जो चीनी एजेंसी का अपना पहला रोवर होगा। ठीक है, मार्स के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। मार्स को हम रेड प्लेनेट भी कहते हैं, लाल ग्रह कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि मार्स पे आयरन ऑक्साइड का कंटेंट ज़्यादा होता है, इसलिए। साथ ही साथ आपको पता है कि मार्स पे इंजीनिटी हेलीकॉप्टर भी भेजा गया है नासा के द्वारा, प्रिजर्वेंस रोवर भी वहाँ पर भेजा गया है, हमारा मॉम मिशन भी यहाँ पर भेजा गया था। साथ ही साथ जैसे कि हमारी अर्थ 23.5 डिग्री अपनी एक्सिस पे झुकी हुई है, वैसे ही जो मार्स होता है वो 25 डिग्री अपनी एक्सिस पे झुका हुआ है। इसके दो सैटेलाइट्स हैं, एक डीमोज है और एक फेबोस है। तो डीमोज और फेबोस दो उपग्रह जो है वो हमारे किसके हैं? मार्स के हैं। ठीक है, चलो तो बिल्कुल सही आंसर आ गया है ज़ुरोंग। सही आंसर है option number A, very good. ये चाइना का पहला मार्स रोवर होगा। अगला देखते हैं, which country has topped the Chandler good governance index. तो इस बारे में अपन ने बात कर चुकी है कि ये सिंगापुर बेस्ड एजेंसी के द्वारा ये गवर्नमेंट इंडेक्स गुड गवर्नेंस के लिए प्रोवाइड किया जाता है। गुड गवर्नेंस डे जो है वो 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी जी की याद में सेलिब्रेट किया जाता है। इसमें आपने देखा कि भारत की रैंकिंग 49 थी, लास्ट नंबर पर वेनेजुएला था और फर्स्ट नंबर पर कौन सा था? तो option number D Finland is the right answer. ये बात आपको पता है। अब यहाँ पर हमको एक छोटा सा मैप समझने की ज़रूरत है। आपको मैप में दिखाई दे रहा है सिंगापुर सिटी, ठीक है, ये मलेशिया है और ये नीचे वाला हिस्सा क्या है? इंडोनेशिया है। तो मलेशिया और इंडोनेशिया को अलग करने का काम स्ट्रेट ऑफ मलक्का करती है। तो मलक्का स्ट्रेट बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है। तो मलक्का स्ट्रेट जो है वो मलेशिया को इंडोनेशिया से अलग करती है। ठीक है, तो ये आपको जो पानी का रास्ता दिख रहा है ये आपका क्या है? मलक्का स्ट्रेट है, तो इसको याद रखना है। ठीक है, अगली बात यहाँ पे कर लेते हैं। Amit Banerjee has been recently roped into the new chairperson and managing director of which PSU? Amit Banerjee को हाल ही में किस पब्लिक सेक्टर का नया अध्यक्ष या प्रबंध निर्देशक के रूप में चुना गया है? NTPC, BEML, ONGC या फिर BSNL? चलो आंसर कर देंगे। बिल्कुल मलक्का स्ट्रेट आपको समझ में आ गया, वेरी गुड। चलो इस प्रश्न का आंसर कर दो। क्या हुआ आज आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं? लिंक को एक बार शेयर कर दो, है ना। आज बच्चा लोग कम है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा लोगों को बुलाओ। चलो तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आंसर आ चुका है BEML, BEML, very good. Option number B बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए इसको न्यूज़ को थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। Amit Banerjee appointed as the new CMD of the BEML। तो ये जो BEML है बेसिकली ये भारत सरकार का एक उपक्रम है, ये भारत सरकार की एक पब्लिक सेक्टर कंपनी है। BEML का मतलब होता है भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड।
Bharat Earth Movers Limited BEML का फुल फॉर्म होता है। अच्छा देखिए, एक जैसे कि यूपीएससी कमीशन होता है, हमारी अखिल भारतीय सेवाओं को, हमारी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन को कंडक्ट कराता है, वैसे ही एक ऑर्गेनाइजेशन होता है जिसका नाम है public enterprises selection board PESB। ये जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर या टॉप अथॉरिटीज़ है उनको सिलेक्ट करने का काम करता है। ठीक है, तो इसके पहले जो हमारे ये अमिताभ बनर्जी हैं वो रेल एंड मेट्रो बिजनेस में लिमिटेड में काम करते थे। अब इनको जो है वो CMD बना दिया गया है BEML का। अच्छा, एक और बात याद रख लीजिएगा कि BEML का जो एडिशनल चार्जेस दिए हैं वो किसे दिए हैं, MB Rajesh खर को दिए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे बात करेंगे BEML के बारे में। तो BEML की जो टैगलाइन है न्यू फॉर्चुनर न्यू ड्रीम्स, इसका हेड ऑफिस बेंगलोर में है और इसकी स्थापना 1964 में हुई थी। 1964 में इसकी स्थापना की गई थी, भारत अर्थ रोवर लिमिटेड। अगला प्रश्न है, which state has won the e Panchayat award 2021 in category 1। तो इस बारे में आपको पता है पंचायती राज दिवस के दिन पर ये पुरस्कार जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे। आपको बताना ई पंचायत अवार्ड किस राज्य को मिला है कैटेगरी 1 में, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश या हिमाचल प्रदेश। चलिए UP is the right answer, very good. अरे रश्मि जी परेशान मत होइए, आ जाएगा बच्चा लोग देख लेगा इस वीडियो को, जिनको सिलेक्शन चाहिए होगा वो डेफिनेटली current affairs तैयार कर ही रहा होगा। Uttar Pradesh is the right answer, option number C सही हो जाएगा। अगला देख लेते हैं हम, आदित्य योगीनाथ उत्तर प्रदेश के CM है और आनंदीबेन पटेल जो है वहाँ की गवर्नर है। आनंदीबेन पटेल को एडिशनल चार्जेस जो है वो मध्य प्रदेश के भी दिए गए हैं। आइए अगली बात करते हैं, PM Modi has sanction the procurement of how many portable oxygen concentrator under the PM care fund. तो ये कल का न्यूज़ है, आप लोगों ने न्यूज़ चैनल्स पर भी देखा होगा इसको। PM care fund के द्वारा कितना यहाँ पर पोर्टेबल ऑक्सीजन कंसंट्रेटर बनाने का, जनरेट करने का सरकार ने मंजूरी दिया है। राहुल कुमार का आंसर आ चुका है, ए कह रहे हैं, ए कह रहे हैं। चलो देख लेते हैं, तो बी सही आंसर है, 1 लाख। बी सही आंसर है, 1,50,000 नहीं है, 1 लाख है। ठीक है, 1 लाख इस सही बिल्कुल आंसर है। तो पीएम केयर फंड के द्वारा जो है पीएम नरेंद्र मोदी ने सैंक्शन किए हैं पैसे, जिसके अंतर्गत पोर्टेबल ऑक्सीजन कंसंट्रेटर बनाए जाएंगे। ठीक है, PM Modi sanction procurement of 1 lakh portable oxygen concentrator under the PM care fund. तो इस बात को याद रखना है। 500 नए जो है वो ऑक्सीजन प्लांट्स भी लगाए जाएंगे इस पीएम केयर फंड के द्वारा। साथ ही साथ आपको पता है डीआरडीओ के द्वारा जो है वो जम्मू में हमारा 500 बेड का हॉस्पिटल भी तैयार किया गया है। इसके पहले 713 प्रेशर स्विंग एडॉर्प्शन भी प्लांट यहाँ पर स्थापित किए गए थे पीएम केयर फंड के द्वारा। अब ये जो ऑक्सीजन सिलेंडर होते हैं उनमें लिक्विड ऑक्सीजन भरी जाती है और लिक्विड ऑक्सीजन का कलर कैसा होता है, तो फेडेड ब्लू कलर की लिक्विड ऑक्सीजन होती है। ठीक है, ऑक्सीजन जो गैस होती है वो फ्लेमेबल होती है, आग जल्दी पकड़ लेती है, किसी भी चीज़ को जलाने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट है, who has been appointed as the first women officer commanding in the BRO, Border Road Organisation. तो सीमा सड़क संगठन में कमान संभालने वाली भारत की पहली महिला अधिकारी कौन बन गई? कल की न्यूज़ है ये भी। वैशाली एस हिवासे, सत्यार्थी सिवाली, नेहा गोरपाड़े या साक्षी सिंह। चलिए, राज कह रहे हैं वैशाली, राहुल कह रहे हैं वैशाली, रश्मि कह रही है option number A, Anand Kumar ji बिल्कुल सही है, वैशाली एस हिवासे। तो इनको बीआरओ का नया कमांडर चीफ अपॉइंट किया गया और इस पद पे जाने वाली ये भारत की पहली महिला है। आइए हम बीआरओ के बारे में थोड़ी सी जानकारी रख लेते हैं। तो बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो ध्येय वाक्य है वो क्या है? श्रमेण सर्वम साध्यम, श्रमेण सर्वम साध्यम। और आप लोगों की ज़िंदगी में भी एक टैगलाइन यही होनी चाहिए, श्रमेण सर्वम साध्यम, है ना। कोशिश करने वालों की बिल्कुल हार नहीं होती, पढ़ते जाइए। डायरेक्टर जनरल क्या है? Lieutenant general Rajiv Chaudhary. Headquarter कहाँ है? नई दिल्ली में है। इसकी स्थापना जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी 7 मई 1960 को। अच्छा, ये कहाँ कहाँ पर अपनी सर्विस देता है? तो इंडिया में भूटान, नेपाल, म्यांमार और अफगानिस्तान की सीमाओं पर ये तैनात है। चलो अगली बात कर लेते हैं। Reliance Foundation will set up the 1000 bedded Covid care facilities in which city? तो रिलायंस फाउंडेशन के द्वारा किस शहर में 100 बेड वाली कोविड देखभाल सुविधा स्थापित की जाएंगी? जामनगर, पोरबंदर, पुणे या फिर नागपुर। चलिए, विकास जी कह रहे हैं पुणे आंसर लगा दो। अच्छा चलो आंसर करेंगे। जामनगर कह रहे हैं प्रज्ञा जी। निक्की जी कह रही है option number C Pune. Abhishek कह रहे हैं जामनगर, और बिल्कुल सही बात है। Good morning, good morning Nayak ji. तो बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? रिलायंस फाउंडेशन के द्वारा 100 बेड वाली कोविड देखभाल सुविधा स्थापित कहाँ की जाएगी? जामनगर में की जाएगी। तो बिल्कुल सही आंसर है option number A Jamnagar. Very good. चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं अब। Which e learning platform has been featured in the Time magazine 2021 list of 100 most influential company? तो देखिएगा, ये भारत की कंपनी है एक, जिसको टाइम्स पत्रिका में 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों की सूची में ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में शामिल किया जाएगा।
किया गया है? तो एडुकार्ट, अनअकैडमी, टॉपर या फिर बायजूस। तो देखिएगा हमारे भारत में लगातार जो है ई लर्निंग का क्रेज़ बढ़ता जा रहा है और अभी कोविड के समय तो ई लर्निंग पे विशेष ध्यान दिया जा रहा है, आपको पता है। अभी आपकी क्लासेस भी ऑनलाइन ही हो रही हैं, है कि नहीं? तो यहाँ पे राजबाग कह रहे हैं बायजू को क्लिक कर दो। अच्छा, बायजूस, बायजूस तो बिल्कुल सही बात है, बायजूस। टॉपर नहीं है रश्मि जी, बायजूस बिल्कुल सही आंसर है। सही आंसर क्या हो जाएगा? बायजू। तो बायजू को यहाँ पर टाइम्स मैगजीन के 2021 में 100 सबसे इन्फ्लुएंशियल कंपनी के रूप में शामिल किया गया है, ठीक है, बायजूस को। अच्छा, बायजू को ऐसा काम ना शामिल क्यों किया गया कि यूबीएस जो कि आपका Union Bank of the Switzerland है, यूबीएस ने बायजूस में क्या किया है? इन्वेस्ट किया है। कितना इन्वेस्ट किया है? तो लगभग इसका पहले जो था वो 150 मिलियन इसका टेन्योर था, अभी ये 16 बिलियन डॉलर की कंपनी बन चुकी है। इन्वेस्टमेंट यूबीएस बैंक ने किया था, जिसके बाद बायजू जो है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म सेटअप पर फर्स्ट नंबर पे आ गई है। मैगजीन टॉप 100 में टाइम्स मैगजीन में शामिल कर ली गई है। किसने इन्वेस्ट किया है? तो यूबीएस ने इन्वेस्ट किया है। अच्छा, इसके फाउंडर कौन है? तो हम बायजू के जो फाउंडर हैं वो याद रखेंगे Ravindran and the Divya Gokulnath. Ravindran and the Divya Gokulnath जो है 2011 में बेंगलोर बेस्ड एक कंपनी है जो कि ई लर्निंग कराती है, ठीक है, इसको यहाँ पर लॉन्च किया गया था 2011 में। चलो, यूबीएस क्या है? तो UBS Union Bank of the Switzerland है, एक स्विस मल्टीनेशनल इन्वेस्टमेंट बैंक है जो सारे स्विस अकाउंट को कंट्रोल करता है। इसका जो हेड ऑफिस है वो आपको कहाँ मिलेगा? ज्यूरिख में भी मिलेगा और बेसिल्स में भी मिलेगा। इसकी जो सीईओ है वो राल्फ हैमर्स है और इसकी स्थापना 29 जून 1998 को हुई थी। बिल्कुल सचिन जी, 2011 में बायजू बना था। बिल्कुल बिल्कुल अभिषेक जी, रविंद्रन और दिव्या इसके फाउंडर है। वेरी गुड, बात समझ में आ रही है। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू क्या है? Recently the central government extended 50 lakh insurance scheme for the health care worker for the 1 year. Which company will implement the scheme? हाल ही में देखो हमारे जो स्वास्थ्यकर्मी हैं लगातार कोविड से लड़ाई कर रहे हैं, हमारी मदद कर रहे हैं, हमारी टेक केयर कर रहे हैं। तो स्वास्थ्य कर्मियों के लिए 50 लाख बीमा की जो योजना भारत सरकार के द्वारा शुरू की गई थी उसको एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। 2020 में बोला गया था, अब 2021 में भी इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। तो ये स्कीम कौन सी कंपनी के द्वारा लागू की जाएगी? ऑप्शन है New India Insurance Company Limited, Oriental Insurance Company Limited, National Insurance Company Limited या United India Insurance Company Limited के द्वारा।
बिल्कुल ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान है। अपन लोग न्यूज़ चैनल जब भी लगाते हैं तो बाईजूस की ऐड कौन करता है? शाहरुख खान करते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो बिल्कुल प्रीतम कह रहे हैं ऑप्शन नंबर ए पे क्लिक कर दो, कपिल कह रहे हैं ऑप्शन सी, ज्योति पाल कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, और बिल्कुल अभिषेक जी आंसर सही कह रहे हैं आप लोग, option number A, New India Insurance Company Limited. ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलो most welcome Aman Singh ji, most welcome. जिनको नहीं पता हो मैं बताना चाहती हूँ, डेली मॉर्निंग 6:30 AM हमारी current affairs की क्लास होती है। आज अप्रैल महीने का अंतिम दिन है और हम बहुत जल्दी लेकर आ रहे हैं पूरे अप्रैल मंथ का समरी। तो वीडियो को अंत तक देखना है क्योंकि अंत में प्रैक्टिस क्वेश्चन होगा, उसका आंसर कमेंट सेक्शन में देना है, जिसका आंसर सही होगा उनके नाम प्रेजेंटेशन में शामिल करेंगे। अगला क्वेश्चन है, recently Indian Army sign MOU with NIEDO जो कि एक NGO है, and which other company for the Ladakh Ignite Mind project. तो सबसे पहले तो इग्नाइट माइंड ये प्रोजेक्ट कहाँ पर लॉन्च किया गया है? लद्दाख में लॉन्च किया है। भारतीय सेना और NIEDO के सहयोग के साथ इसको लॉन्च किया गया है। आपको बताना किस कंपनी ने इग्नाइट माइंड प्रोजेक्ट में कंट्रीब्यूट किया है, ONGC, HPCL, BPCL या फिर टेरी, TERI। ठीक है, प्रीतम कह रहे हैं HPCL पे क्लिक कर दो, हितेश जी कह रहे हैं TERI पे, अजय जी कोई दिक्कत नहीं, अगली बार नहीं होगा। ऑप्शन ए कह रहे हैं ONGC oil and natural gas corporation. अच्छा, तो सही आंसर है बेटा यहाँ पे HPCL। सही आंसर क्या है? Hindustan Petroleum Corporation Limited, HPCL, NIEDO और भारतीय सेना के द्वारा लद्दाख में इग्नाइट माइंड प्रोजेक्ट को शुरू किया गया है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। आइए इस न्यूज़ को पूरा देख लेते हैं। Indian Army sign MOU with HPCL and NIEDO for Ladakh Ignite Mind project. अच्छा, HPCL का फुल फॉर्म तो पता है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। अब NIEDO का फुल फॉर्म क्या होता है? तो National Integrity and Educational Development Organisation, जो कि एक NGO संस्था है कानपुर की एक जो है वो NGO है ये। ठीक है, इसका फुल फॉर्म क्या हो गया? National Integrity and the Educational Development Organisation. और HPCL और इंडियन आर्मी के द्वारा इग्नाइट माइंड प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है लद्दाख में। इससे लद्दाख में UT में एक्सीलेंस सेंटर बनाए जाएंगे, वेलनेस सेंटर बनाए जाएंगे, लोगों के लाइफ स्टाइल को इम्प्रूव करेंगे, एजुकेशन सेक्टर को बढ़ावा दिया जाएगा। इसलिए इग्नाइट माइंड प्रोजेक्ट जो है वो लद्दाख यूनियन टेरिटरी में लॉन्च किया गया। अच्छा, अगर हम लद्दाख यूनियन टेरिटरी की बात करें तो यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? राधा कृष्ण माथुर है। राधा कृष्ण माथुर, इनका नाम याद रख लेंगे, राधा कृष्ण माथुर के। ठीक है, इसके बाद अगर हम जम्मू की बात करें तो आपको पता है 370 लगने के बाद जम्मू और यूनियन टेरिटरी मतलब बन चुकी थी और उसके जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं अभी वो मनोज सिन्हा है। इसके पहले गिरीश चंद्र मुर्मू थे जिनको भारत का कैग बना दिया गया है। अगला देख लेते हैं हम यहाँ पर HPCL के बारे में। तो ये HPCL जो है वो oil and natural gas corporation की एक सब्सिडरी है जिसका हेड ऑफिस कहाँ है? मुंबई महाराष्ट्र में है। वर्तमान में इसके जो CEO हैं वो मुकेश कुमार हैं। मुकेश कुमार का नाम याद रख लेंगे। HPCL बेटा प्रीतम जी एक नवरत्न कंपनी है, पब्लिक सेक्टर कंपनी है, पब्लिक सेक्टर कंपनी है, ठीक है। चलो अगली बात कर लेते हैं। Recently Nikol Pashinyan resigned from his post. He was the PM of which country? हाल ही में निकॉन पाशियान ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। वह किस देश के PM थे? अर्मेनिया, केन्या, साउथ अफ्रीका या फिर थाईलैंड? चलो आंसर करेंगे। एक और बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति अभी हम न्यूज़ में देखेंगे जिन्होंने इस्तीफा दिया है, आगे की न्यूज़ में हम समझेंगे उनको, उनका नाम भी। अभी रश्मि जी जो ग्रुप अभी NTPC का एग्ज़ाम हुआ था ना, तो उसमें क्या हुआ था, चार आपको यहाँ पे पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन लिखे थे और उनके हेडक्वार्टर लिखे थे, इनको मैच कॉलम में आया था, इसलिए आपको जो पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन है उनके हेडक्वार्टर पता होने चाहिए, है ना। अर्मेनिया कह रहे हैं सभी लोग और बिल्कुल सही आंसर है अर्मेनिया। निकॉन पायसान जो है जिन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है वो अर्मेनिया के प्रधानमंत्री के रूप में काम कर रहे थे। आइए हम देखते हैं अर्मेनिया। तो एशिया कॉन्टिनेंट की एक छोटी सी कंट्री है जिसका नाम है अर्मेनिया, ठीक है ना। आप देख सकते हैं तुर्की, ईरान, अजरबैजान ना, जॉर्जिया के बीच में कहीं पे आपको अर्मेनिया देखने को मिलता है। अच्छा, अर्मेनिया की कैपिटल क्या है? हेरेवान जो है इसकी कैपिटल, और यहाँ पर एक लेक बहुत फेमस है, लेक सेवान। तो लेक सेवान जो है वो अर्मेनिया में पाई जाएगी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, which state UT area of 14,491 hectare become the first larger territory to get organic certificate. अच्छा, आपको पता है ऑर्गेनिक खेती करने वाला पहला राज्य सिक्किम बना था। उसके बाद हमारी जो लक्षद्वीप था वो भी ऑर्गेनिक फार्मिंग करने के लिए जाना जाता है। हाल ही में किस यूटी को एरिया में 14,491 हेक्टेयर में ऑर्गेनिक फार्मिंग सर्टिफिकेट दिया गया है? दमनदीप, चंडीगढ़, नई दिल्ली या फिर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। अच्छा, दादर नगर हवेली और दमन और दीव, ये हमारे जो यूनियन टेरिटरी है इनके मामले कहाँ देखे जाते हैं? तो इनके मामले महाराष्ट्र के हाई कोर्ट में देखे जाते हैं। चंडीगढ़ का जो मामले होते हैं वो पंजाब हरियाणा के हाई कोर्ट में देखे जाते हैं। नई दिल्ली का अपना एक अपना पर्सनल हाई कोर्ट है और अंडमान निकोबार के जो भी मामले होते हैं वो कलकत्ता हाई कोर्ट में या कोलकाता हाई कोर्ट में सुने जाते हैं। भारत में वर्तमान में 25 हाई कोर्ट काम कर रहे हैं, ठीक है। तो जल्दी से आंसर कर देंगे किसे दिया गया है ये ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट। तो सही आंसर है दमन एंड दीव नहीं है, रश्मि जी स्किप कर दी हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। दमन एंड दीव सही नहीं है, यहाँ पे सही आंसर है अंडमान एंड निकोबार।
Option number D, Thuglight जी बिल्कुल सही आंसर है, option number D, Andaman and Nicobar. आइए कंप्लीट न्यूज़ को थोड़ा सा देख लेते हैं। ये देखिएगा, ओवर 14,000, मैं हाइड हो जाती हूँ, over 14,491 hectare in the Andaman and Nicobar island become the first larger territory to get the organic certificate. ठीक है, तो union territory Andaman and Nicobar, in fact Car Nicobar का जो हिस्सा है और वहाँ के कुछ आइलैंड्स हैं उनको ये सर्टिफिकेट दिया गया है by the ministry of agriculture and the farmer welfare. Ministry of agriculture and farmer welfare के द्वारा ये सर्टिफिकेट अंडमान एंड निकोबार को दिया गया है ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए। ये पहली लार्जर टेरिटरी है जिसको ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट दिया गया है। ठीक है, अगर मैं अंडमान निकोबार की बात करूँ तो आप देख सकते हैं ये है आपका अंडमान एंड निकोबार जो कि हमारी यूनियन टेरिटरी है। अंडमान को निकोबार से सेपरेट करने का काम 10 डिग्री चैनल करता है। अंडमान को निकोबार से सेपरेट कौन कर रहा है? 10 डिग्री चैनल कर रहा है। ठीक है, ये ऊपर अंडमान है और नीचे निकोबार है। यहाँ पे अंडमान देखो, north Andaman, middle Andaman, lower Andaman है, ठीक है, और लिटिल अंडमान है। अंडमान की कैपिटल जो है वो पोर्ट ब्लेयर है। अच्छा, अंडमान में एक आइलैंड मिलता है जिसका नाम है बैरन आइलैंड, और बैरन आइलैंड जो है वो भारत का एक एक्टिव वॉल्केनो है। तो बैरन वॉल्केनो जो है वो भारत का एकमात्र एक्टिव वॉल्केनो है। साथ ही साथ नारकोंडम, तो नारकोंडम वॉल्केनो भी जो है वो अंडमान निकोबार में आपको मिलेगा। अच्छा, सैम्पिन, जारवा, सेंटिगल, ये सारी जो ट्राइब है वो भी अंडमान में पाई जाती हैं। सेलुलर जेल भी आपको अंडमान में मिलेगी और अंडमान का जो हवाई अड्डा है उसका नाम है वीर सावरकर हवाई अड्डा। निकोबार की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं ये कार निकोबार का एरिया है और ये नीचे क्या है, ग्रेटर निकोबार है। इसी ग्रेटर निकोबार में आपको इंदिरा पॉइंट भी मिलेगा। इंदिरा पॉइंट कहाँ है? आपके ग्रेट निकोबार में है और ये भारत का सबसे सदर्न मोस्ट पॉइंट है। ठीक है, इंदिरा पॉइंट। इतनी चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। Who has bagged the Thilakan Memorial Award named after the veteran actor for overall category in the creative field? रचनात्मक कार्यों में अच्छा योगदान करने के लिए एक अनुभवी अभिनेता की याद पर दिया जाने वाला थिलाकॉन मेमोरियल पुरस्कार किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, टोरियो थॉमस, मोहनलाल, प्रमोद पायुन्यूर या फिर आर दिलीप। चलिएगा इस प्रश्न का आंसर करेंगे तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, Pramod, option number C. ठीक है, theatre and film director Pramod Payyanur को तेलकान मेमोरियल अवार्ड दिया गया है फॉर इनके अच्छे कंट्रीब्यूशन के लिए, क्रिएटिविटी के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेंगे हम यहाँ पर। Which movie bagged the worst movie at the 2021 Razzie Award? देखिएगा, हमेशा अच्छी मूवी का अवार्ड दिए जाते हैं। आपने देखा नोमैडलैंड जो है वो 93 ऑस्कर अवार्ड में फर्स्ट नंबर पे आई है। अब गंदी मूवी के लिए भी अवार्ड दिया जाता है, ख़राब डायरेक्शन हो, ख़राब पिक्चर बनाई हो तो उसके लिए भी अवार्ड दिए जाते हैं। तो वर्स्ट मूवी एट 2021 ये अवार्ड किसे दिया गया है? Nomadland, Absolute Proof, Stranger Thing या वैम्पायर डायरी। कोई बात नहीं, स्किप अगर हो भी रहे हैं कोई दिक्कत नहीं, आज पढ़ लोगे तो अगली बार स्किप नहीं करना पड़ेगा, दिमाग में सेट हो जाएगा और ये सारे फिर क्वेश्चन आपको सॉल्व कर लोगे आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है। आनंद जी वो तो जीएस में होता ही है ऐसा, तुक्का मारोगे तो गलत हो जाएगा। अच्छा, स्ट्रेंजर थिंग, एब्सोल्यूट प्रूफ, ये भी तुक्का चल रहा है कि सही में पता है आप लोगों को? देखिएगा यहाँ पे सही आंसर है absolute proof, option number B, option number B. ठीक है, the election fraud film, election fraud पर बनाई गई। देखो वर्स्ट भी क्यों बताया गया, क्योंकि इलेक्शन फ्रॉड पर बनाई गई है। इलेक्शन फ्रॉड पर बनाई गई है मूवी जिसका नाम है एब्सोल्यूट प्रूफ। इसको सिंगर सिया, इसके अलावा रूबी गिलानी और former New York city mayor है जो, इनके द्वारा इस फिल्म को बनाया गया था और इसको वर्स्ट मूवी का अवार्ड दिया गया है। एब्सोल्यूट प्रूफ किस पे बेस्ड है? इलेक्शन फ्रॉड पे बेस्ड है। ठीक है, चलो तुक्का। अच्छा, आप लोग तुक्का ही मारते कि सच में कुछ कुछ पता भी होता है? ऐसा हमेशा तो नहीं करते ना, कभी कभी हो जाता है। चलो अगला है, recently which former Sashastra Seema Bal chief मतलब SSB chief passed away. ये प्रश्न मैंने आपको current affairs में डिस्कस कराया था कि SSB के जो चीफ थे, फार्मर चीफ, उनका हाल ही में निधन हो गया है। उनका नाम क्या है? बलबीर सिंह, कमलदीप कौर, अरुण चौधरी या फिर आर नारायण। अच्छा पता होता है, चलो ठीक है, कुछ पता कुछ तुक्का, ऐसा तो चलता ही है। बलबीर सिंह, अरे राहुल कुमार जी, बलबीर सिंह जूनियर, ये तो स्पोर्ट पर्सन है, खिलाड़ी व्यक्ति हैं, अपन SSB के चीफ की बात कर रहे हैं। बिल्कुल अरुण चौधरी सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ये तो मैंने current affairs में डिस्कस भी कराया था। अब देखिए काफ़ी सारी बातें तो हमने कर ली हैं, कुछ current affairs छूट गए हैं, उनको देख लेते हैं हम फटाफट। ठीक है, इसके बाद स्टैटिक प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे स्टैटिक प्रश्न आपके लिए लेकर आई हूँ मैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ और व्यक्तियों के नाम, कल के MCQ में मदद करेंगे। कल के MCQ भी तो इन्हीं पे आधारित होंगे ना, तो आज इनको पढ़ोगे तो कल के MCQ में तुक्का नहीं लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो फटाफट एक बार लिंक को शेयर कर दो जिससे तुक्का ना लगाना पड़े। बिल्कुल बलवीर जी हॉकी वाले हैं, हाँ बिल्कुल अभिषेक जी हॉकी वाले हैं, और अहमद हुसैन फुटबॉल वाले हैं। ठीक है, दोनों का निधन हो गया है। चलो आंसर है कृति कर्नाट।
Doctor Kriti K Karnad become the first Indian women to get wild innovator award. तो कृति कर्नाड जो हैं इनको वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड दिया गया है और ये भारत की पहली महिला बन गई हैं। ये हाल ही में जो है वो chief conservation scientist at Bangalore based centre for wild life studies में काम करती हैं। ठीक है, तो वाइल्ड लाइफ स्टडीज़ के लिए काम करती हैं और इनको वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड जो है वो वाइल्ड एलिमेंट फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, लोगों में क्लाइमेट चेंज के बारे में अवेयरनेस बताने के लिए, पावर ऑफ ट्री बताने के लिए, एनिमल काइंड, ह्यूमन काइंड और प्लांट काइंड के लिए काम करने के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये अवार्ड किसे दिया गया है? कृति कर्नाट, ये बेंगलोर से संबंधित है। ठीक, अगला देख लेते हैं, राहुल बजाज। ये मैं कह रही थी ना, एक और व्यक्ति है, इंपॉर्टेंट व्यक्ति है जिन्होंने रिज़ाइन कर दिया, और वो है राहुल बजाज। अपनी एज के कारण, एज ज़्यादा हो रही थी, इसलिए राहुल बजाज ने हाल ही में बजाज ऑटो के चेयरपर्सन के पद से रिज़ाइन कर दिया है। अच्छा, इन्होंने रिज़ाइन करा तो अब इनकी जगह कोई तो गद्दी पे बैठेगा ना, और राजा का बेटा ही राजा बनता है। तो राहुल बजाज की जगह अब जो है वो नीरज बजाज जो है वो non executive director of the company के लिए अपॉइंट किए गए हैं और इनका टेन्योर 1 मई से शुरू किया जाएगा। ठीक है, तो राहुल बजाज ने बजाज ऑटो के चेयरपर्सन से रिज़ाइन कर दिया है। 5 साल का इनका टेन्योर था, ख़त्म हो गया है और साथ ही साथ इनकी एज भी ज़्यादा हो गई थी, इसलिए नीरज बजाज को अब नया चेयरपर्सन बनाया गया है बजाज ऑटो का। अच्छा, अगर मैं इनके बारे में बात करूं, राहुल बजाज के बारे में, तो राहुल बजाज का कार्यकाल 5 साल का था, लेकिन ये काफ़ी लंबे समय से 1972 से जो है वो बजाज ऑटो के साथ जुड़े हुए हैं और इन्होंने हाल ही में एज के कारण इस्तीफा दे दिया है अप्रैल 30 में। और अब 1 मई से जो टेन्योर शुरू हो जाएगा वो आपके किसका शुरू हो जाएगा, आपने देख लिया यहाँ पर, नीरज बजाज। ठीक, चलो अगला प्रश्न देखते हैं। India, Japan and Australia launch the supply chain resilience initiative. अच्छा, ये क्या क्या कार्यक्रम है समझ लेते हैं इसको। देखिएगा, आपको पता है कि हमने क्वाड कंट्रीज या क्वाड बनाया था। क्वाड का मतलब क्या था? 4 देशों का संगठन, जिसमें ऑस्ट्रेलिया था, जापान था, इंडिया था और यूएसए था। ये क्वाड क्यों बनाया था? चाइना के रिस्पेक्ट में, कि चाइना को हम आंसर कर सकें। तो इसलिए चाइना को यहाँ पर भी आंसर करने की ही बात हो रही है। इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा सप्लाई चेन को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में supply chain resilience initiative SCRI start किया गया है ministry of India, Japan and Australia के द्वारा। अब सप्लाई चेन क्या होती है? जैसे कि कोई पेंडेमिक है, अर्थक्वेक आ गया है, कोई भी ऐसा क्लाइमेट एक्शन हुआ या क्लाइमेट चेंज हुआ है किसी भी कंट्री में, तो वहाँ पर सप्लाई चेन ब्रेक नहीं होने चाहिए। फूड हो गई, मेडिसिन हो गई, जो भी ज़रूरी सामान है उस कंट्री तक आसानी से बिना डिस्टर्बेंस के पहुंचाए जा सकें। इसलिए सप्लाई चेन इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया है इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा।
जापान को आपको पता है टोक्यो ओलंपिक यहाँ पर होने वाले हैं। जापान की जो कैपिटल है वो टोक्यो है और जापान जो है वो बेसिकली थंडरबोल्ट के लिए जाना जाता है, अर्थक्वेक के लिए जाना जाता है और इसको हम पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन भी कहते हैं। सूर्योदय का देश जो है वो जापान को कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया जो है वो प्यासी भूमि का देश है। यहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न मतलब मकर रेखा बीच में से गुजरती है। ऑस्ट्रेलिया की जो कैपिटल है वो कैनबरा है और ऑस्ट्रेलिया में आपको Great Simpson, Sandy, Great Victoria, Gibson, इस तरीके से बड़े बड़े डेजर्ट जो है वो ऑस्ट्रेलिया में मिलेंगे। इसके अलावा कूलगढ़ी और कालगढ़ी की जो माइनिंग एरिया है जो गोल्ड के लिए जानी जाती हैं, ये भी आपको ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलेंगी। ठीक है, reduce the dependency of the three countries on the China, ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है। सप्लाई चेन मैंने बता दी कि डिलीवरी गुड्स को सप्लाई करने के लिए ये चेन स्टार्ट की गई है। आइए हम बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल आपको पता है कैनबरा है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर करेंसी और स्कॉट मॉरिसन प्राइम मिनिस्टर है। नेक्स्ट है ADB, Asian development bank के बारे में बात हो रही है। ADB provided $1.5 billion to India to deal with the pandemic. तो देखिएगा भारत की स्थिति दिन प्रतिदिन खराब होते जा रही है, तो भारत में इस कोविड पैंडमिक से लड़ने के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा 1.5 बिलियन रुपीस दिए गए हैं। अच्छा, कल की न्यूज़ देखी होगी आप लोगों ने, तो सचिन तेंदुलकर ने भी 1 करोड़ रुपए दिया है। साथ ही साथ आपके जो राजस्थान रॉयल्स हैं उसने 7.5 करोड़ रुपीस दिए हैं। गूगल ने आपका 135 करोड़ रुपीस दिए हैं। तो ये सभी जो है पैंडमिक से लड़ने के लिए अलग अलग देशों के द्वारा या अलग अलग कंपनीज़ के द्वारा जो है वो क्या किया जा रहा है, फंडिंग की जा रही है। तो ADB bank के द्वारा 1.5 बिलियन जो है वो भारत को पैंडमिक से लड़ने के लिए फंडिंग किया जाएगा। ठीक है, अगर मैं एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करती हूँ तो इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है? मनीला फिलीपींस में है। प्रेसिडेंट जो है वो मासास्कू आसाकावा है। 19 दिसंबर 1966 को इसकी स्थापना की थी। इकोनॉमिक डेवलपमेंट करने का काम ADB करता है और ये एशिया पैसिफिक रीजन में सर्व करने का काम करता है। ठीक है, चलो अगला देख लेते हैं। RBI, ये बैंकिंग वालों के लिए अच्छा न्यूज़ है। RBI issued guidelines for the appointment of SCA। SCA का मतलब क्या होता है? Statutory central auditor and SA statutory auditor with continuously 3 year tenure. तो RBI ने नई गाइडलाइंस को जारी किया है। किसके लिए जारी किया है कि जो हमारे बैंक होते हैं वो स्टैच्यूटरी सेंट्रल ऑडिटर और स्टैच्यूटरी ऑडिटर को अपॉइंट कर सकते हैं। ये जो गाइडलाइंस है ये कमर्शियल बैंक के लिए, इसके अलावा RRB मतलब रीजनल रूरल बैंक के लिए, अर्बन कॉर्पोरेटिव बैंकिंग के लिए, NBFC मतलब आपके non banking financial companies के लिए, सभी के लिए ये गाइडलाइन जारी की गई है। इसके अंतर्गत क्या क्या बातें की गई हैं कि ये जो स्टैच्यूटरी सेंट्रल ऑडिटर है और स्टैच्यूटरी ऑडिटर है, इनका जो कार्यकाल होगा वो 3 साल के लिए रखा जाएगा। ठीक है, कोई भी कंपनी अगर जिनका टेन्योर या जिनका जो असेट साइज है वो 15,000 करोड़ या उससे ज़्यादा है, तो वो लोग जो है इन ऑडिटर को अपॉइंट कर सकते हैं 3 साल के लिए, जो आपकी काम करने में मदद करेंगे। तो इस तरीके से नई गाइडलाइन जो है वो RBI के द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च की गई है। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं। अगला है हमारे पास, अगली न्यूज़ है Congress candidate from the Kerala Nilambur VV Prakash dies of the heart attack. तो ये देखिए वीवी प्रकाश, तो वीवी प्रकाश का संबंध किससे है? तो एक पॉलिटिशियन है। किस पार्टी से बिलोंग करते हैं? तो कांग्रेस से बिलोंग करते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये जो वीवी प्रकाश है इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? तो नीलांबुर कॉन्स्टिट्यूंसी से, केरला से ये बिलोंग करते हैं। इनका हाल ही में कार्डियक अरेस्ट के कारण 56 एज की उम्र में निधन हो गया है। ठीक है, ये कांग्रेस कमेटी के प्रेसिडेंट के रूप में भी काम कर चुके हैं, केरला से रिलेटेड है। और केरला का वायनाड जो एरिया है वहाँ से राहुल गांधी की कॉन्स्टिट्यूंसी है, राहुल गांधी वहाँ से इलेक्शन लड़ते हैं। अगली बात कर लेते हैं यहाँ पे मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आज की सबसे इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है अगर, तो वो ये है। अब इसके बाद आपके स्टैटिक क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, चलो, Astronaut Michael Collins, Apollo 11 pilot died of the cancer. आपको पता है ना कि हमारा जो पहला स्पेस मिशन था, मेन मिशन था, जहाँ से इंसानों को भी स्पेस में भेजा गया था और चंद्रमा पे कदम रखे गए थे, अपोलो 11। ये अपोलो 11 वही मून ऑर्बिटल मिशन है जिसमें नील आर्मस्ट्रॉन्ग गए थे और वो चंद्रमा पे जाने वाले पहले व्यक्ति थे, आप सभी को पता है। तो उसी नील आर्मस्ट्रॉन्ग वाला जो अपना अपोलो 11 है, अपोलो 11 के जो पायलट थे माइकल कोलिंस, इनका 90 साल की उम्र में कैंसर के कारण निधन हो गया है। ठीक है, Collins was a part of the 3-man Apollo 11 crew in 1969। ठीक है, 1969 में अपोलो 11 3 लोगों का एक क्रू मेंबर गया था कहाँ पर? चंद्रमा में, जिसमें नील आर्मस्ट्रॉन्ग भी थे। नील आर्मस्ट्रॉन्ग के अलावा अगले व्यक्ति कौन थे? तो देखिए बज एल्ड्रिन थे, नील आर्मस्ट्रॉन्ग, बज एल्ड्रिन और माइकल कोलोन, इन 3 व्यक्तियों को कहाँ भेजा गया था? चंद्रमा पे अपोलो 11 में भेजा गया था 1969 में। तो इनको नाम आपको याद रखना है। ठीक है, अपोलो जो मिशन था बेसिकली रशिया का या USSR का एक मिशन था, लूनर मिशन था। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट है। आइए प्रैक्टिस क्वेश्चन, इनका आंसर फटाफट दीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखना है, एक बार लिंक को शेयर कर दो, जो पहली बार आ रहा है वो सब्सक्राइब भी कर दो, लाइक बटन पर क्लिक करने पर भी कुछ नहीं जाता है, कर दो, शेयर ज़रूर कर दिया कीजिए, है ना, बिना बोले कर दिया कीजिए, एक टास्क बना लो कि अरे मैडम ने बोला है कर दो। चलो पहला question, where is the headquarter of the HPCL? Hindustan Petroleum Corporation Limited का मुख्यालय कहाँ है? चेन्नई, मुंबई, लखनऊ या कोलकाता?
तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? मुंबई, अपनी मुंबई। तो मुंबई HPCL का हेड ऑफिस कहाँ है? HPCL का हेड ऑफिस कहाँ है? मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of the Shivalik small finance bank. कल इसके बारे में मैंने न्यूज़ देखी थी कि शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक को RBI ने हाल ही में लाइसेंस प्रोवाइड करा है। ये उत्तर प्रदेश का एक बैंक है, ठीक है ना, जिसकी आपकी ब्रांचेस दिल्ली में और मध्य प्रदेश में भी काम करती हैं। तो शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेड ऑफिस कहाँ पर है? तो सही आंसर आ चुका है हमारे पास ऑप्शन नंबर सी, सहारनपुर। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, Saharanpur. Very good. Next question, Lucknow में नहीं, सहारनपुर है। कल शायद लखनऊ बोल दिए थे, सहारनपुर इसको कर लीजिएगा। सही आंसर है Saharanpur. What is the currency of the Poland? Poland की करेंसी क्या है? अभिषेक जायसवाल जी, मैंने सर्च किया तो सहारनपुर दिखा रहा था गूगल पे। कल अपन ने लखनऊ डिस्कस करा था ना, क्योंकि मुझे भी जहाँ तक पता था कि लखनऊ है, फिर जब मैंने गूगल किया तो उसमें सहारनपुर मिला। चलो, what is the currency of the Poland? Dollar, dirham, zloty या फिर क्रोन? <laughs> तुक्का ना लगाओ, शुभम जी कह रहे हैं। बिल्कुल, राज जी का आंसर आ चुका है, very good Raj. Option number C यहाँ पे सही हो जाएगा, option number C. Next question है, the headquarter of which of the these sport federation is based at the Munich Germany. इनमें से किस खेल महासंघ का मुख्यालय जर्मनी के म्यूनिख में है? International hockey federation, international shooting sport federation, world athlete या फिर फीफा। किसका हेड ऑफिस जो है वो जर्मनी के म्यूनिख में है? आंसर करेंगे। अरे तुक्के वाले लोग तुक्के मत लगाना, आंसर करो। तो बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, international shooting sport federation. इसका जो हेड ऑफिस है ये कहाँ है? जर्मनी के म्यूनिख में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। रश्मि जी, फीफा, फीफा कहाँ आ गया जर्मनी में? अगला है, Domni, Dunachi and Jhumner are the some of the Indian folk dance from which state? तो डोमनी, दुनाची और झुमरे किस भारतीय लोक नृत्य, मतलब भारतीय लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? उत्तराखंड, हरियाणा, वेस्ट बंगाल या फिर गोवा? तो बिल्कुल बिल्कुल मधु मंडल जी, फीफा स्विट्जरलैंड। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, West Bengal. तो ये कहाँ से संबंधित है ये सारे फोक डांस? ये आपको संबंधित है पश्चिम बंगाल से।
चलो रमेश कुमार जी सही है, बाकी लोग तो तुक्का लगा ही रहे हैं। अच्छा हरियाणा, नहीं नहीं हरियाणा सही आंसर है। मैंने किसका पढ़ लिया, किसी का आंसर पढ़ लिया वेस्ट बंगाल, हरियाणा बिल्कुल सही आंसर है। धोमनी, दुनाची और झुमरे ये किस भारतीय लोक नृत्य राज्य से संबंधित है? तो ये वेस्ट हरियाणा से संबंधित है। अगला है, where is the Kudremukh national park located? Kudremukh जो नेशनल पार्क है वो कहाँ पर है? कर्नाटका, तमिलनाडु, गुजरात या फिर उत्तराखंड? एक्चुअली आप लोग के कमेंट पढ़ने लग जाओ तो आधी बातें तो मुझे समझ में ही नहीं आती, आप लोग लिख क्या रहे हैं। नितेश जी अपनी दुनिया में जा रहे हैं कहीं। चलो कर्नाटका बिल्कुल, डोडा बेट्टा, कुद्रेमुख, ये जो बांदीपुर, ये सभी जो नेशनल पार्क हैं ये आपके कर्नाटका में स्थित है। तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, M.A. Chidambaram stadium is situated in which city? M.A. Chidambaram जो स्टेडियम है वो किस सिटी में है? मुंबई, चेन्नई या हैदराबाद, पुणे? I think इसका आंसर आप दे देंगे। अभिषेक बिल्कुल कर्नाटका सही आंसर था। ममीत प्रसाद जी, तो बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा M.A. Chidambaram जो स्टेडियम है वो कहाँ पर स्थित है? तो चेन्नई में है। चिदम्बरम, चेन्नई, CC। ठीक है, अगला देखते हैं यहाँ पे आज का प्रश्न, Sasan ultra mega power plant in which state? Sasan ultra mega power plant किस राज्य में है? दिल्ली, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या तमिलनाडु? जो भी आंसर है अभी देने की ज़रूरत नहीं है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा, जिनका आंसर सही होगा उनके नाम प्रेजेंटेशन में शामिल करे जाएंगे। चलिए अब अगली एक इम्पॉर्टेंट बात आप समझ लेते हैं यहाँ पर कि देखिए लगातार बोलते हैं कि नया बैच किस तरीके से हम एडमिशन लें, तो देखिएगा महिंद्रा आपके लिए अपकमिंग ऑनलाइन बैचेस लेकर आ रहा है मई के महीने में। तो मई के महीने में आपको 5 मई, 12 मई, 19 मई, 26 मई बाईलिंगुअल और इंग्लिश मीडियम में अलग अलग लैंग्वेज आपको मिलेंगे IBPS के लिए और CHSL के लिए। आप इन सारे बैचेस में किसी भी बैच को अपने टाइम के अकॉर्डिंग ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने की प्रोसीजर क्या होगी, ये देखो टोल फ्री नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है 1800 103 5225। इस नंबर पर कॉल करके आप इन बैच की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप CHSL या SBI, IBPS PO इन सभी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं। ठीक है, तो thank you so much for this session. आप लोगों के ज्वाइन करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर कीजिएगा ज़रूर। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक बटन पे क्लिक कर लो, जो पहली बार आए वो सब्सक्राइब कर लो जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल सके, और आंसर को कमेंट सेक्शन में देना नहीं भूलेंगे। हम मिलेंगे कल फिर सुबह 6:30 बजे देश दुनिया की नई खबरों के साथ। साथ ही साथ मैं लेकर आ रही हूँ आपके लिए अप्रैल महीने का complete analysis, complete current affairs. ठीक है, thank you so much.